हेलो एवरीवन, मेरा नाम है ज्ञान और आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यह गोल्ड का वीकली एनालिसिस वीडियो है जिसमें हम गोल्ड्स के बारे में जानेंगे कि गोल्ड नेक्स्ट वीक किस तरह से मूवमेंट कर सकता है। और फ्रेंड्स, बोलूँगा कि यह वीडियो जो है एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, तो इस पर कोई ट्रेड ओपन ना करें, आप इसको सीखने समझने के लिए ले सकते हैं। और जो भी इस स्ट्रीम, सॉरी, जो भी इस वीडियो को देख रहे हो फर्स्ट टाइम, आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। और हमारी डेली लाइव स्ट्रीम होती है तो उस लाइव स्ट्रीम को भी आप ज्वाइन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, चलते हैं चार्ट पर। तो फ्रेंड्स, आप देखोगे चार्ट पर अभी जो हमने ओपन किया है ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, इसको हम वीकली में ले आते हैं और वीकली में देखते हैं वीकली में क्या हो रहा है। तो वीकली में हम अगर देखते हैं फ्रेंड्स इस चार्ट को, तो वीकली में हमें नज़र आएगा कि मार्केट में हायर हाई लग रहा है और मार्केट बुलिश है वीकली टाइम फ्रेम में। और अगर हम इसको डेली टाइम फ्रेम में ले आते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में भी हमें ये मार्केट बुलिश ही दिखेगा। आप देखोगे मार्केट ने हायर हाई लगाया है, इस तरह से मार्केट ने हाई लगाया है। मार्केट ने यहाँ पे इस हाई को ब्रेक किया और उसके बाद जो है मार्केट ने एक नया हाई लगाया है, जो हाई है 2532 का। 2532 का मार्केट ने हाई लगाया, उसके बाद मार्केट वहीं पे स्टेबल है, ना मार्केट नीचे आ रहा है और ना मार्केट 2532 को ब्रेक कर पा रहा है। तो अब इसको छोटे टाइम फ्रेम में देखते हैं, चार घंटे के टाइम फ्रेम में। तो फ्रेंड्स, चार घंटे के टाइम फ्रेम में हम देखते हैं तो मार्केट का पहला जो इसका सपोर्ट होता था 2448, 2450 का एक सपोर्ट होता था। 2448 यानी 2448, 2450 का एक सपोर्ट होता था। इसको मार्केट ने ब्रेक किया और मार्केट ने एक नया हाई बनाया, जो हाई हमें दिखा 2532 का, 2532 का हमें नया हाई लगते हुए दिखा। और इसको चार्ट पे हम लगा देते हैं, ये सपोर्ट हम ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे, जिस सपोर्ट को मार्केट ने ब्रेक करके नया हाई लगाया। तो ये सपोर्ट है यहाँ पे, पहले ये रेजिस्टेंस होता था, मार्केट ने इसको ब्रेक किया, तो अब ये सपोर्ट का काम करेगा। यानी टू फोर फाइव टू का जो लेवल है ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है। जब तक two four five five two के ऊपर मार्केट है, मार्केट बुलिश है फोर आवर के चार्ट में। और इसके ऊपर अगर हम जाते हैं तो इसके ऊपर जो हमारा रेजिस्टेंस बनता है वो रेजिस्टेंस हमारा है टू फाइव थ्री टू का लेवल, जिसको मार्केट अभी भी देखोगे आप बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट दिया है। बिल्कुल इस हाई को ना ब्रेक कर पा रहा है और ना ही ये नीचे आ रहा है, मतलब बिल्कुल प्राइस वहाँ पे स्टेबल है, रुक गया है।
तो फोर हमने सॉरी एच फोर में हमने जो है इसको ड्रॉ कर लिया है। एच फोर में आप देखोगे कि ये सपोर्ट हमें नज़र आ गया और रेजिस्टेंस हमें एच फोर का ये नज़र आ गया पच्चीस सौ बत्तीस वाला, जो two five two five two four से लगा करके two two five three two तक का एक जोन है जहाँ से मार्केट रिजेक्ट हो रहा है, रिजेक्शन ले रहा है। तो ये हमारा अभी सपोर्ट है, ये हमारा रेजिस्टेंस जोन है। और प्राइस आप देखोगे कि यहाँ से रिजेक्शन लेकर के नीचे ही क्लोजिंग दिया है और नीचे जो हमारा एक सपोर्ट नज़र आ रहा है छोटे टाइम फ्रेम में अगर हम देखेंगे, ये तो डेली का चार्ट है, अगर एच फोर में हम आते हैं तो थोड़ा सा और क्लियर हमें दिखेगा। इस जोन को आप बिल्कुल नेक्स्ट वीक के लिए देख सकते हो। नीचे जो हमारा सॉरी यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन लिखा हुआ है, इसको चेंज कर लेते हैं। ये सपोर्ट जोन है हमारा, तो ये हमारा सपोर्ट जोन है, ऊपर हमारा रेजिस्टेंस जोन है। डेली टाइम फ्रेम में हमने इसको लगाया। अब हम इसको देखेंगे फोर एच के चार्ट में। तो फोर एच के चार्ट में जब हम इसको लगाएंगे तो आप देखोगे यहाँ से इसको ड्रॉ करेंगे। मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस बनाया है, रेजिस्टेंस को ब्रेक किया तो वो हमारा हो जाएगा सपोर्ट, क्योंकि सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट होता है। जब सपोर्ट को तोड़ता है मार्केट तो वो रेजिस्टेंस का काम करता है, और जब रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है मार्केट तो मार्केट वहाँ पे सपोर्ट लेता है, डिमांड लेता है। अब ये हमारा सपोर्ट जोन बन गया। अब ये कौन सा जोन है अगर हम देखेंगे तो ये नंबर है 2474 से लगा करके 2477 का एक जोन है जहां पे मार्केट सपोर्ट ले सकता है। इस जोन को भी हम यहाँ पे नोट डाउन कर देते हैं। तो 2477 का हमें एक सपोर्ट नज़र आ गया। इसके पहले आप देखोगे अगर छोटे टाइम फ्रेम में हम जाएंगे वन आवर के टाइम फ्रेम में, तो वन आवर में हमें और भी सपोर्ट नज़र आएगा जहां से मार्केट ने रिजेक्शन भी लिया है। लास्ट टाइम काफ़ी बार यहाँ से रिजेक्शन लगा है। वो जोन है यहाँ पे। मैं आपको जोन आप लाइव में पूछते भी हो कि जोन मार्क कैसे करते हो सर, तो देखो जोन मैं इस तरह से मार्क करता हूँ, मैं कुछ इस तरह से जोन को मार्क करता हूँ। तो फ्रेंड्स अब देखेंगे हमने जोन को मार्क कर लिया है। नीचे जो हमारा डेली टाइम का सपोर्ट है आप देखोगे तो वो जोन आ, हमें जो दिख रहा है वो यहाँ पे एच फोर लिखा है, यहाँ पे आप डेली टाइम फ्रेम में लिख सकते हो इसको, डेली का सपोर्ट। ये हमारा डी वन का सपोर्ट है, ऊपर हमारा रेजिस्टेंस जोन यहाँ पे पड़ा है। Then आप देखोगे छोटे छोटे टाइम फ्रेम में हमारा सपोर्ट नज़र आएगा। एच फोर का सपोर्ट आपको टू फोर सेवन सेवन पे नज़र आएगा। Then आपको एक सपोर्ट नज़र आएगा एच वन का टू फोर नाइन थ्री पे। अब प्राइस तो आया फ्राइडे वाले दिन यहाँ से गिरा और गिरने के बाद एच वन के सपोर्ट से इसने यहाँ से रिजेक्शन ले ली। और यहाँ पे आप देखोगे कि मॉर्निंग स्टार कैंडल बनाया, मॉर्निंग स्टार कैंडल बनाने के बाद प्राइस अब ऊपर की तरफ निकल रहा है। तो अब यहाँ पे क्या हो सकता है मंडे वाले दिन, तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम यूज़ करेंगे, एक टूल होता है फिबो, फिबोनाची। तो फिबोनाची का यूज़ करेंगे और देखेंगे क्या हो सकता है। हमने हाई टू लो इसको मार्क कर लिया। तो फ्रेंड्स हमने इसको हाई टू लो मार्क कर लिया है। अब यहाँ पे क्या करना है, 50% के जोन को मार्क कर लेना है। 50 से 61% का जो जोन है उसको हमें मार्क करना है। वो जोन ये निकल के आ रहा है। अब वो नंबर देख लेते हैं कि वो नंबर कौन सा है। वो नंबर निकल के आ रहा है 2510 से लेकर के 2514 तक का एक लेवल, एक जोन है जो हमें नज़र आ रहा है। यानी प्राइस यहाँ तक जाने के बाद अगर कोई रिजेक्शन कैंडल हमें देती है ऊपर से तो हम जो है गोल्ड को सेल कर सकते हैं। और यहाँ पे एक सपोर्ट भी हमें नज़र आ रहा है, यहाँ पे एक सपोर्ट भी हमें नज़र आ रहा है। तो इस जोन पे अगर कोई रिजेक्शन कैंडल बनाता है प्राइस तो हम जो है यहाँ से सेलिंग का देख सकते हैं। तो ये लेवल है कल के लिए। कल पहले प्राइस ऊपर जाना चाहिए, ऊपर जाना चाहिए इस जोन तक 2510, 2514 तक, देन वहाँ से एक सेलिंग आना चाहिए। और सेलिंग ऐसा भी नहीं है कि प्राइस जाएगा और हम जाते ही सेल कर देंगे, जाएगा यहाँ पे जैसे आएगा वैसे हम सेल कर देंगे, ऐसा नहीं करेंगे। यहाँ पे प्राइस आएगा, हो सकता है थोड़ा टाइम स्पेंड करे, थोड़ा टाइम स्पेंड करने के बाद कोई इवनिंग स्टार कैंडल या कोई बेरिश इंगल्फिंग कैंडल बनाता है, उसके रीटेस्ट पर हम यहाँ पे सेल का ट्रेड लेंगे और टारगेट हमारा ये होगा 2494 का। अब देखो पहली कंडीशन तो ये हो गई कि प्राइस यहाँ तक जाएगा, यहाँ से रिजेक्शन लेगा तो हम सेल का देखेंगे। दूसरा कंडीशन ये भी हो सकता है कि प्राइस पूरा पूरा रिवर्स कर दे, पूरा पूरा इस जोन को ब्रेक कर दे। जब इस जोन को ब्रेक कर देगा तो हम मान लेंगे कि गोल्ड ने रिवर्सल कर दिया है। वैसे भी गोल्ड में जो बड़ा ट्रेंड है वो बाई का है। तो अगर प्राइस ने 2514 के जोन को ब्रेक कर दिया तो हम इसको रिवर्सल मानेंगे, क्योंकि अगर प्राइस 2514 को अगर ब्रेक करता है तो प्राइस अगेन ऊपर निकल जाएगा। तो 2514 का लेवल कल के दिन में या मंडे के दिन में ब्रेक नहीं होना चाहिए। यहाँ से हम सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम में आप देखोगे, एच फोर में अगर देखोगे तो मार्केट ने एक बड़ी कैंडल बनाई है और उसकी क्लोजिंग हुई है नीचे वाले जोन पे, यानी 2597 पे इसकी क्लोजिंग हुई है। तो हम यही देखेंगे कि, और आप देखोगे ना तो इस कैंडल को देख के ये लग रहा है कि ये कैंडल कम से कम यहाँ तक के लिए कंप्लीट करना चाहिए, 2476 के लिए कंप्लीट करना चाहिए, यहाँ तक इसको आना चाहिए। तो पहले हम देखेंगे कि मार्केट पहले तो इसको ऊपर ही जाना है, ऊपर ही जाना चाहिए प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग। तो पहले प्राइस ऊपर जाए यहाँ पे और 15 मिनट के टाइम फ्रेम में यहाँ पे कोई रिजेक्शन कैंडल दे तो उस पर हम यहाँ पे सेलिंग देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे डबल कंफर्मेशन है। 61% का, 50-61% का जोन तो है ही, साथ साथ में यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन भी है जिसको ब्रेक करके ही मार्केट नीचे आया है। इस जोन को ब्रेक करके मार्केट नीचे आया है।
वन ज़ीरो का जो जोन है उसको ब्रेक करके मार्केट फ्राइडे वाले दिन में नीचे आया था, टू फोर नाइन फोर तक आया था। तो ये यहाँ पे मेरा एनालिसिस रहेगा कि प्राइस कल के दिन में पहले ऊपर जाएगा, देन वहाँ से नीचे आ सकता है। और अगर रिवर्सल कर देता है तो हमें सेल बिल्कुल नहीं देखना चाहिए, फिर हम बुलिश हो जाएंगे, क्योंकि गोल्ड अगर गिरा है तो इसको रिट्रेसमेंट लेने के बाद नीचे आना चाहिए, अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करना चाहिए कम से कम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में, एच फोर के टाइम फ्रेम में। तो फ्रेंड्स, गोल्ड में मेरा ये एनालिसिस रहेगा और मिलते हैं कल लाइव में। Bye bye, take care.